मामा अंगम में भाग लेने के लिए अगर एक भी योता वल्लो राज से जा रहा है तो यहां की औरतों के मन में जल्ती बदले की आग की वज़ा से है ऐसी ही विरंगनाओं की कोक से मैंने अर्टों में जर्म लिया है लभनलो बनात की इस्त्रियों को यह अदिकार नहीं कौन थे किंग उदायन? हमने हिस्ट्यम में हरकंज्य डाइनिस्टी के बारे में तो सुना ही होगा जो बुधो और जेरो की एक एहम डाइनिस्टी में से एक थी एंशिंट इंडिया के इस एरा में हरकन्य डाइनस्टी जो डाइनस्टी ओफ मगधा की थोर्ड रूलिंग डाइनस्टी थी उसे एंशिंट इंडिया का एंपायर कहा जाता है और इसके रूलर थे बिम्बी सारा जिनके पिता ने वोने 15 साल गी उम्र में ही एक दाजाग अबादिया था क्योंकि उसका मानना था कि उनका राज करने का तरीका गलत है आजाता शत्रू को भले अपने पिता का हत्यारा कहा जाता हो नेकिन उसके राज में ये डाइनस्टी सबसे ज्यादा आगे बढ़ी थी उन्होंने कोसाला की राज कुमारी वजीरा से विभा किय और उनके बेटे का नाम था उदाईन, जिन्हें उदेया भद्र भी कहा जाता है, जो आजाता शत्रु के सकसेसर थे और इस डायनस्टी के चोथे किंग थे, जिन्हों ने 460 से 440 BC तक हर्कण्य डायनस्टी पर राज किया, कहा जाता है कि उन्होंने मेंली जेन ट्रडीशन्स क वही फोलो किया और साथ ही ऐसा भी कहा जाता है कि उन्होंने एक नए डायनेस्टी का निर्मान किया जब उल्गों ने अपने राज का क्यापिटल पार्टली पुत्र पुचुलों कहा जाता है कि उन्होंन आजाता शत्रू का फेवरिट बीटा था और वो अपने ग्रैंट फादर बिम्भी सारा की राज के दौरान मौजूद था और जब उसके पिता आजाता शत्रू गौतम बुद्धा से मिले तब उन्होंन एक यंग प्रिंस था उदायन अपने पिता और दादा से बेलको लालागी राजा था और उसने कई बार अवंती के पलाका को हराया था दोनों ही एक दूसरे के राइवल्स थी और अंध में एक बड़े युद्ध के बार अवंती ने उदायन को मार दिया और उसके राज्य पर खब्जा दिया उदायन की कहानी काफी दिल्चस्प है उसने बच्पन से ही अपने दादा बिल्ले सारा को राज करते देखा और बड़े होते होते उसने अपने पिता पर अपने ही पिता को मार डालने के आरोब लगते हुए देखा और जब उसने राज्य संभाला तब उससे दर्शाका ज अपने आपको सही साबित करना, लोगों की उम्वीदों पर खरा उतरना और गतम गुद्ध के दिखाय रास्ते पर चलना ये सब था और इसलिए उनकी इस कहानी पर बन सकती है बाहु बली थी और हमें एंशेंट इंडिया की सबसे बड़ी हरकन्या डाइनस्टी के महाराजाओं के बारे में बताया जाने वाला है जिनका नाम तो हमने हिस्ट्री में सुना है लेकिन इनकी कहानी भी अभी सुननी बाकी है तो आपको क्या लगता है क्या एंशिंट इंडिया की लॉस्ट डाइनस्टी पर बन सकती है बाहु मलित्री और अगर बनती है तो कैसा होगा प्रभास का नया लोग इस पर आप अपने खयाल हमें कमेंट्स बॉक्स में बताना मत भूडियेगा झाल